दोस्तों, अगर आप KVS interview 2023 के लिए जा रहे हैं, चाहे वो आपका PRT का हो, TGT का हो या फिर PGT का हो, यहाँ पर हम आपको बता दें कि जब हम कंप्यूटर वाले क्वेश्चन को लेकर के बात करते हैं, ये कंप्यूटर का सेक्शन ऐसा है या कंप्यूटर के सवाल ऐसे होते हैं, आप किसी भी सब्जेक्ट से क्यों ना रिलेट करते हो, TGT की बात करें या फिर PGT की बात करें या फिर आपके PRT की बात करें, कंप्यूटर के क्वेश्चंस आपके साथ में हमेशा जुड़े रहेंगे। कंप्यूटर का कॉन्सेप्ट, कंप्यूटर क्या है, कंप्यूटर की चीज़ें, एप्लीकेशंस आपके साथ में हमेशा जुड़ी रहेंगी। हम आपको बता दें, यहाँ पर आप जब फॉर्म भरने गए होंगे तो उसमें हर एक में जो एक आपका डिज़ायरेबल नॉलेज होता है उसमें लिखा होता है कंप्यूटर का जो नॉलेज है वो बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है, यानी कि कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी जो है वो आपसे मांगते ही मांगते हैं। हम आपको बता दें कि जब भी यहाँ पर आप क्वेश्चन पेपर बनाने की बात करते हो, ठीक है, बच्चों के लिए क्वेश्चन पेपर बनाने की बात हुई, या फिर जब हम बात करते हैं किसी एप्लीकेशन लेटर को लिखने की बात हुई, आप रीजनल ऑफिस आरओ में लिख रहे हैं, आप जब हम एक सेंट्रल ऑफिस की बात करते हैं जो मेन ऑफिस आपका KVS का दिल्ली में, वहाँ पर लिख रहे हैं, आप कोई भी एप्लीकेशन लिख रहे हैं, किसी भी तरीके का लेटर एप्लीकेशन आप बच्चों को लेकर के कहीं ना कहीं कोई चीज़ तैयार कर रहे हैं, उनके आप रिजल्ट को तैयार कर रहे हैं, तो ऐसे में आपको कंप्यूटर का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। हम आपको बता दें, जब हम अपने केंद्रीय विद्यालय की बात करते हैं तो अभी भी इतने सारे काम ऑनलाइन हो गए हैं, सारे के सारे जितने भी आपके टीचर्स हैं, चाहे वो PRT का हो, वहाँ से लेकर के PGT तक का, सभी को कंप्यूटर की नॉलेज जो है वो होनी ज़रूरी होती है। यहाँ पर KVS interview में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका सेगमेंट कंप्यूटर से देखने को मिलता है और इसमें आपको क्या-क्या चीज़ें पता होनी चाहिए। तो जब हम बात करते हैं MS Word यानी कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड क्या होता है, वर्ड की नॉलेज आपको होनी चाहिए, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट क्या होता है और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल शीट जिसे बोल देते हैं या स्प्रेड शीट बोल देते हैं, वो क्या होता है। यहाँ पर इन तीनों के बारे में किसी एक वीडियो में आसानी से नहीं बताया जा सकता। अगर आप कहेंगे तो हम अलग-अलग तीन वीडियोज़ में माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, पावर पॉइंट और एक्सेल की जो बेसिक्स होती हैं वो हम आपको बता देंगे। बाकी यहाँ पर जब भी आप जाएंगे, क्योंकि जब भी हम कोई क्वेश्चन पेपर या कुछ भी चीज़ तैयार करते हैं, लेटर एप्लीकेशन तैयार करते हैं, तो सबसे ज़्यादा जो यूज़ में आने वाला हमारा सॉफ्टवेयर है वो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है, जो कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का ऑफिस पैकेज का एक सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है। ये चीज़ बहुत अच्छे से याद रखिएगा। ऐसे ही पावर पॉइंट क्या होता है, हम ऑफिस प्रेजेंटेशन या फिर स्कूल में प्रेजेंटेशन के लिए MS पावर पॉइंट को यूज़ में लेकर के आते हैं, जिसे MS PPT भी कहते हैं। ऐसे ही जब हमें कोई एक्सेल शीट तैयार करनी होती है, स्प्रेड शीट तैयार करनी होती है, आए दिन हम आपको बता दें KVS कोई भी इवेंट होता है, कोई भी आपकी प्रोग्राम होता है, तो उनका क्या कहता है वो आपको मेल करता है, स्कूल के उस पर मेल आता है और मेल में क्या होता है कि PRT से ये ये टीचर इस क्लास के, TGT से, PGT से, ये सभी लोग उस इवेंट का, उस प्रोग्राम का दो दो चार चार फोटो और वीडियो जो है वो क्या करें, इस स्प्रेडशीट एक्सेल शीट में भर करके और उसके बाद उसको मेल के द्वारा शेयर करें। आपको ये चीज़ नहीं आएगी तो आप ये कैसे करेंगे? ये सारे मैं रियल चीज़ें जो मैं इस समय एक्सपीरियंस कर रहा हूँ केंद्रीय विद्यालय लखनऊ में, वही चीज़ें कहीं ना कहीं मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। और इंटरव्यू में यहाँ पर एक वीडियो सेपरेट आज ही आपको देखने को मिलेगा, जिसमें वो वीडियो काफ़ी बड़ा होगा, लगभग तीस पैंतीस चालीस मिनट का। उसमें PRT, TGT, PGT मुझसे जो सवाल पूछा गया था, जो अदर जितने भी आपके जिनसे मैंने कांटेक्ट में जो हमारे आए, जिनसे जो भी मुझे जानकारी मिली, वो सारे केवल और केवल कंप्यूटर के क्वेश्चंस को लेकर के कि TGT, PGT, कंप्यूटर साइंस और आपका PRT में किन किन तरीके के क्वेश्चंस जो है वो बनते हैं या फिर पूछे जाते हैं, उनको एक सिंगल वीडियो में लेकर के हम हाजिर होंगे। फिलहाल के लिए आपको M S Excel, power point और वर्ड के बारे में बेसिक्स अगर आपको जाननी है, ये आपके सिलेबस में भी दिया हुआ था अगर आपको ध्यान हो तो, ठीक है। अगर आपको जानना है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करिएगा। आप जितना ज़्यादा यहाँ पर कमेंट लिखेंगे, जितना ज़्यादा आप हमारा सपोर्ट करेंगे, ऐसे में हम और अच्छे तरीके से वीडियोस आपके लिए ला पाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। ये बात याद रखिएगा, ये बैकबोन है, कंप्यूटर आपका बैकबोन है, इससे पीछा कोई भी नहीं छुड़ा सकता, सकता चाहे वो संस्कृत वाला हो, इंग्लिश वाला हो, हिंदी वाला हो, PRT हो, कंप्यूटर PGT आप मैथ पढ़ा रहे हो, PGT आप विज्ञान वाले हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कंप्यूटर की नॉलेज आपको होनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।